आपको बता दें मित्रों कि अभी हम कौवाकोल पावर हाउस में हमारे साथ नवादा के MLC साहब हैं, इनसे बातचीत करते हैं कि आने वाला दिन लगातार जैसी हल्का गर्मी चढ़ा है, यहाँ की लाइन की स्थिति बहुत दयनीय हो गया है, तो इनसे हम बातचीत करते हैं। सर, KDL News में स्वागत है सर। सबसे
बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए, कौवाकोल प्रखंड जो है सुदूर सुदूर इलाका है और यहाँ बिजली का हमेशा समस्या रहता है।
जी। जी।
आपको जानकारी दे दें कि दो तीन पंचायत जो है, हम लोग को नीतीश राज जी बताए थे, दो तीन पंचायत दरमा है जहाँ बिजली आपूर्ति झारखंड से किया जा रहा है, गिरिडीह से किया जा रहा है।
जी। जी।
और नहीं, दो तीन पंचायत है, दो तीन पंचायत को गिरिडीह से बिजली आ रहा है।
पूर्वी।
जी।
बिजली का आपका लालपुर का भी कुछ पार्ट है, दरमा कुछ है, है ना, वो सब पंच धनिया, तो गिरिडीह से बिजली आ रहा है।
जी। धनिया, धनिया।
समस्या यहाँ बिजली का है, पाँच एम बी ए का ट्रांसफार्मर पाँच महीना छः महीना पहले आया, लेकिन अभी तक इंस्टॉल नहीं हुआ। इसके लिए हम लोग को जनप्रतिनिधि और यहाँ के ग्रामीण लोग ने बताया, हमने तुरंत बिहार के जो साउथ बिहार पावर डिस्ट्रीब्यूशन के जो M D हैं महेंद्र यादव जी, उनसे बात हुआ है, बोले हैं तुरंत इसको हम इंस्टॉल करवाते हैं।
जी। जी। सर, कब तक जनता इनका लाभ उठा पाएंगे सर?
बिल्कुल जैसा जेई साहब भी बता रहे हैं, अब तो M D साहब से ही बात हो गया, बोले कि हम तुरंत इसको चालू करवा देते हैं, जितना जल्दी से जल्दी हो सके।
जी। आने जी सर, जैसे किसान लाभों किसका उठा ना पा रहे, ल-, मतलब लगातार इस गर्मी में ये मत दिखना चाहता है सर।
बिल्कुल गर्मी, बिल्कुल गर्मी में समस्या बिजली का होगा तो हम लोग ने M D साहब से बात कर लिया। जब M D से ही बात हो गया तो हमको लगता है कि जितना जल्दी से जल्दी हो सके उसको इंस्टॉल कराएंगे।
जी। इंस्टॉल हो जाएगा। क्या लग रहा है सर कि सर जैसे बता रहे हैं, हमने जब बात हुआ है कि आपका क्षेत्र में जितने भी किसान लाभुक आपसे उम्मीद रखे हुए हैं, बहुत जल्द उनको गर्मी से छुटकारा मिलेगा लाइन?
बिल्कुल मिलेगा। और अभी सभी लोग के सामने जेई साहब भी थे वहाँ और माननीय MLC साहब अशोक यादव जी अभी साउथ बिहार के जो M D हैं वो महेंद्र सर से उनसे बात हुई है, हैंड फ्री था मोबाइल, हम लोगों ने भी सुना है।
जी। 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 जी।
और मुझे पूर्ण विश्वास है कि बहुत जल्द हमें लगता है कि वन मंथ के पहले ही ये कंप्लीट हो जाएगा ना।
कंप्लीट हो जाएगा और पूरे कौवाकोल प्रखंड को मतलब जो बिजली से राहत है पूरा लाभ उठा पाएंगे।
हाँ बिल्कुल, अगर ये स्टार्ट हो जाता है तो जो समस्याएं हम लोग की पूरे प्रखंड की है वो लगभग नाइन्टी परसेंट ये समस्या दूर हो जाएगी।
सर एक और समस्या आ रहा है कि जितने भी किसान मीटर लगवाना चाहते हैं तो मीटर जल्दी उनको लगता नहीं है, बिजली कनेक्शन होता नहीं है सर, तो इस पे
अब, अब जो कृषि का ट्रांसफार्मर है वो हर जगह हर पंचायत में शिविर लगा के उसको लगाया जा रहा है। जितने भी नया लोग हैं कनेक्शन लेने के लिए, सरकार इसमें पूरी तेज़ी से काम कर रहा है कि ग्रामीण स्तर पे जितना भी कृषि क्षेत्र में कनेक्शन लेना चाहते हैं उन लोगों का कनेक्शन दिया जा रहा है शिविर लगा के।
जी। हाँ। जी।
और उसके लिए बेहतर हमको लगता है यहाँ के जो जेई हैं वो बता पाएंगे आपको।
मतलब इसके लिए जेई साहब से संपर्क करें आके, जो भी लाभुक है तो जल्दी होगा ना सर?
जी जी।
और क्या जैसे शिविर लगा रहे हैं तो ये कब शिविर लगा रहा है, कब से इसका?
शिविर तो हमेशा लग रहा है, लेकिन अब प्रोजेक्ट आ गया है जो कि ट्रांसफार्मर लगाने का काम किया जाएगा और कनेक्शन साथ साथ हो जाएगा।
जी। जी। मतलब ट्रांसफार्मर लगेगा उसके साथ साथ कनेक्शन शिविर भी चालू रहेगा।
हम्म। हम्म हम्म कनेक्शन हाँ, जिनके पास नहीं पोल तार पहुंचा हुआ उनके पास पहुंच जाएगा।
जी। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए ये थे हमारे साथ नवादा के MLC साहब अशोक जी। इनका कहना था कि बहुत जल्द प्रखंड वासियों को बिजली से राहत मिलेगी और जैसे उन्होंने बताया कि हम इनके M D से बात भी की है। तो आप देख रहे थे KDL News. हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। जय हिंद।